Welcome to Techlearners. आज हम for loop देखते हैं Python में। ये एक डिसीजन कंट्रोल स्टेटमेंट है, इटरेटिव स्टेटमेंट है। फीचर्स की अगर बात करें तो मैकेनिज्म प्रोवाइड करता है किसी टास्क को बार बार रिपीट करने के लिए। एक डेफिनेट लूप है, मतलब हमें पता है कि टास्क कितनी बार रिपीट होगा। रेंज फंक्शन को यूज करके हम अपने काम को बहुत आसान कर सकते हैं और किसी भी सीक्वेंस ऑफ ऑब्जेक्ट्स को अगर हमें आइटरेट करना है तो हम इसको यूज करेंगे। सिंटैक्स की अगर बात करें तो फॉर कीवर्ड यूज करेंगे, फिर एक वेरिएबल यूज करेंगे, इन लिखेंगे और रेंज कीवर्ड के अंदर हम तीन पैरामीटर पास कर सकते हैं। बिगिनिंग कहाँ तक करनी है, एंड कहाँ पे करना है और कितने स्टेप्स हमें आइटरेट करना है। लास्ट में एक सेमीकोलन लगाते हैं, ये सिंटैक्स का पार्ट है। टैब स्पेस छोड़ करके जो भी हमारे स्टेटमेंट्स हैं वो सब हम इसके अंदर लिख सकते हैं। यहाँ पे हमने वेरिएबल को प्रिंट किया है, एग्जीक्यूट करके देखेंगे तो हमें ये वन से लेके नाइन तक के नंबर्स हमें यहाँ प्रिंट होकर के मिल जाएंगे। अगर हम सीक्वेंस ऑफ ऑब्जेक्ट्स की बात करते हैं तो एक लिस्ट बना लेते हैं इस तरह से, और हम अगर इसको, अ, रेंज फंक्शन को हटा करके यहाँ पे लिस्ट कर देंगे तो ये सीक्वेंस ऑफ ऑब्जेक्ट्स को आइटरेट कर देगा। एग्जीक्यूट करके देखते हैं, फन एंड लूप हमारा प्रिंट हो गया है। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ मेजर एग्जाम्पल्स पे काम करेंगे जो इसमें हम for loop को यूज करेंगे।